नमस्कार दोस्तों, Civil Affairs चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम Ghatnasaar samsamyik current affairs अर्धवार्षिक पर चर्चा कर रहे हैं, जिसमें हम सिक्स मंथ्स के current affairs को देखेंगे, जो कि जुलाई से लेकर के दिसंबर 26 2023 तक के current affairs हैं। साथ ही साथ UPSC, UPPSC, MPPSC, BPSC, CGPSC, UKPSC, RAS, EPFO, APFC, RO, ARO, assistant professor, TET तथा अन्य स्टेट एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए टॉपिक्स को देखेंगे, वन लाइनर्स को देखेंगे। चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं। पहला टॉपिक है हमारा केन्या के राष्ट्रपति की भारत यात्रा। केन्या के राष्ट्रपति विलियम सामोई रूटो ने एक उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल के साथ 4 से 6 दिसंबर 2023 तक भारत की राजकीय यात्रा की। 5 दिसंबर को राष्ट्रपति भवन में उनके औपचारिक स्वागत के बाद प्रधानमंत्री मोदी और केन्या के राष्ट्रपति रूटो के बीच द्विपक्षीय संबंधों में बातचीत हुई। दिल्ली स्थित हैदराबाद हाउस में बातचीत के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, केन्या को उसके कृषि क्षेत्र के आधुनिकीकरण के लिए भारत 25 करोड़ अमेरिकी डॉलर दो हज़ार चौरासी करोड़ रुपए से ज़्यादा की ऋण सहायता प्रदान करेगा। भारत ने अपनी विदेशी यात्रा में, विदेश नीति में हमेशा अफ्रीकी देशों को उच्च प्राथमिकता दी है और पिछले लगभग एक दशक में मिशन मोड पर महाद्वीप के साथ अपने समग्र संबंधों का विस्तार भी किया है। हाल ही में जी ट्वेंटी की जो बैठक भारत में हुई थी, उसमें अफ्रीकन यूनियन को रिप्रेजेंटेशन दिया गया और जी ट्वेंटी को जी ट्वेंटी वन में कन्वर्ट किया गया। दोनों देश 2023 में राजनयिक संबंधों की साठवीं वर्षगांठ मना रहे हैं, लेकिन हमारे संबंधों का इतिहास हजारों वर्ष पुराना है। मुंबई और मोम्बासा को आपस में जोड़ता हुआ विशाल हिंद महासागर हमारे प्राचीन संबंधों का साक्षी रहा है। केन्या के राष्ट्रपति रूटो ने आतंकवाद को भारत और केन्या के लिए बड़ा मुद्दा बताते हुए कहा कि भारत और केन्या के रक्षा बल आतंकवाद की चुनौती से निपटने के लिए अनुभव और ज्ञान और खुफिया जानकारी साझा करते हुए साथ काम करेंगे। उन्होंने कहा, मैं पुष्टि करता हूं कि भारत केन्या के लिए बेहद उपयोगी रहा है, खासकर समुद्री क्षेत्र में। मैं हिंद महासागर में केन्या से संबंधित और प्रासंगिक संसाधनों के अनुसंधान और दस्तावेजीकरण में भारत के समर्थन के लिए प्रधानमंत्री मोदी को धन्यवाद देता हूं। बातचीत के दौरान भारत और केन्या ने आपसी व्यापार को डॉलर की जगह रुपए में करने पर सहमति व्यक्त की है। साथ ही केन्या यूपीआई के प्रोग्राम के लिए भी तैयार है। आरबीआई ने जिन 22 देशों में स्पेशल रुपये वोस्त्रो खाते, जिसको हम कहते हैं वोस्त्रो अकाउंट, खोलने की मंजूरी दी, उसमें केन्या भी शामिल है। एक नोस्ट्रो अकाउंट होता है, दूसरा वोस्त्रो अकाउंट होता है। बेसिकली क्या होता है, दोनों देश जो नोस्ट्रो और वोस्त्रो खाता खोलते हैं, अपने अपने देश में दूसरे देशों की बैंकिंग शाखाएं खोलते हैं। वहाँ पर उनके देश की करेंसी, जो दूसरा देश होता है अपनी करेंसी जो रिप्रेजेंट कर रहा होता है तो वहाँ पर अपनी करेंसी को डिपॉजिट कराता है, उस करेंसी में बैंक खाता होता है और उससे लेन देन होता है, जो भी व्यापार होता है तो दोनों देश अपनी करेंसी में लेन देन करते हैं डॉलर की बजाय। तो बातचीत के दौरान भारत और केन्या ने आपसी व्यापार को डॉलर की जगह रुपए में करने पर सहमति व्यक्त की। साथ ही केन्या ने यूपीआई प्रोग्राम के लिए भी तैयार हो गया। आरबीआई ने जिन 22 देशों में स्पेशल रुपए वोस्त्रो खाते खोलने की मंजूरी दी है, उसमें केन्या भी शामिल है। वोस्त्रो खाता ऐसा खाता होता है जिसमें, जिसे घरेलू बैंक किसी दूसरे देश में विदेशी बैंक के रूप में रखते हैं, लेकिन इसमें घरेलू बैंक की मुद्रा या करेंसी होती है। घरेलू बैंक इसका उपयोग अपने उन ग्राहकों को इंटरनेशनल बैंकिंग सर्विस देने के लिए करते हैं। बातचीत के दौरान भारत और केन्या के बीच विभिन्न क्षेत्रों से जुड़े पाँच समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए। इनमें खेल, सूचना प्रौद्योगिकी और शिक्षा प्रमुख हैं। अफ्रीकी संघ के जी ट्वेंटी में शामिल होने के बाद केन्याई राष्ट्रपति ने भारत दौरे पर पीएम मोदी के साथ खुशी जताते हुए कहा कि रूटो की यात्रा से केन्या और अफ्रीकी संघ के साथ भारत के संबंधों को नई मजबूती मिलेगी। इस अवसर पर कीनिया के राष्ट्रपति ने global biofuel alliance, international solar alliance और इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस से जुड़ने की इच्छा व्यक्त की। समझौते के महत्वपूर्ण बिंदु, खेलों में दोनों देशों के बीच सहयोग, डिजिटल परिवर्तन के लिए जनसंख्या स्तर पर कार्यान्वित सफल डिजिटल समाधान को सहन करने के क्षेत्र में सहयोग 2023 से 27 के दौरान दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक विनियमन कार्यक्रम। भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस, भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस और केन्याई मानक ब्यूरो केईबीएस के बीच समझौता। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय इग्नू, इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी और केन्या मुक्त विश्वविद्यालय के बीच समझौता ज्ञापन। गुजरात सरकार ने घोल मछली को राज्य मछली घोषित किया। अहमदाबाद में दो दिवसीय वैश्विक मत्स्य पालन सम्मेलन 2023 के दौरान गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने 21 नवंबर 2023 को विश्व मत्स्य दिवस के अवसर पर घोल मछली को गुजरात की राज्य मछली घोषित किया। घोल मछली भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली में से एक है। सुनहरे भूरे रंग वाली इस मछली का वैज्ञानिक नाम है प्रोटोनोबिया डायकैंथस। इसे सोने के दिल वाली मछली भी कहा जाता है। यह मछली गुजरात और महाराष्ट्र के समुद्री इलाकों में पाई जाती है, जो अपने मांस और एयर ब्लैक के लिए मूल्यवान और लोकप्रिय है। घोल मछली का उपयोग बियर और वाइन बनाने के लिए भी किया जाता है और इसके एयर ब्लैडर, ये इसके मांस और एयर ब्लैडर के लिए मूल्यवान और लोकप्रिय भी है और जो इसका एयर ब्लैडर होता है, इसका उपयोग फार्मास्यूटिकल्स में किया जाता है।
घोल मछली का मांस और एयर ब्लैडर अलग अलग बेचे जाते हैं। एयर ब्लैडर मुंबई से निर्यात किया जाता है। इसकी लंबाई लगभग डेढ़ मीटर होती है। घोल मछली जितनी लंबी होगी, उसकी डिमांड और उसकी प्राइसिंग भी उतनी अधिक होगी। प्रति यूनिट लंबाई घोल मछली की कीमत पाँच लाख रुपए हो सकती है या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। भारत की सबसे तेज़ सौर इलेक्ट्रिक नाव बाराकुडा लॉन्च हुई। बेसिकली बाराकुडा नाम फ्रेंच नेम से आता है और बाराकुडा क्लास की सबमरीन न्यूक्लियर सबमरीन है। फ्रांस की बहुत प्रसिद्ध न्यूक्लियर सबमरीन है, जो एसएसएन क्लास की न्यूक्लियर सबमरीन कहलाती हैं, अटैक सबमरीन होती हैं ये। तो अब इस टॉपिक की बात करते हैं, भारत की सबसे तेज और सौर इलेक्ट्रिक नाव बाराकुडा लॉन्च की गई। पर्यावरण अनुकूल समुद्री परिवहन के उद्देश्य को आगे बढ़ाते हुए भारत की सबसे तेज सोलर इलेक्ट्रिक बोट बाराकुडा को 13 दिसंबर 2023 को केरल के अलापुझा में अरूर के पास स्थित नोवाल्ट सोलर और इलेक्ट्रिक नावों के यार्ड में लॉन्च किया गया। इसका नाम तेज लंबी मछली बाराकुडा के नाम पर रखा गया है। इसे नेवल्ट द्वारा डिज़ाइन किया गया जो 12 यात्रियों और कार्गो को ले जा सकता है। इसे वर्क बोट के रूप में अस्थिर समुद्र में भी तैयार किया जा सकता है। 14 मीटर लंबा 4.4 मीटर चौड़ा जहाज़ 12.5 समुद्री मील 23 किलोमीटर प्रति घंटा की तेज गति प्राप्त कर सकता है और एक बार चार्ज होने पर इसकी काम करने की अवधि सात घंटे है। इसमें दो 50 किलोवाट की इलेक्ट्रिक मोटर लगी है। साथ ही इसमें समुद्री grade L F B L F P L F P battery और 6 किलोवाट सौर ऊर्जा पैदा करने वाला जनरेटर भी लगाया गया है, जो कुशल सौर स्वच्छ ऊर्जा उपयोग का प्रतीक है। जो कुशल और स्वच्छ ऊर्जा उपयोग का प्रतीक है। जहाज़ का निर्माण मझगांव डॉक लिमिटेड के लिए किया गया था, जो अपने मुंबई डॉक पर पर्यावरण अनुकूल जहाज़ पेश करेगा। नोवाल्ट सोलर और इलेक्ट्रिक बोट्स देश की प्रमुख समुद्री तकनीकी कंपनी है, जो सौर इलेक्ट्रिक जहाज़ों के निर्माण और समुद्री क्षेत्र को डीकार्बोनाइजिंग बनाने की दक्षता रखता है। Berlin startup energy transition awards 2023 में मोबिलिटी और ट्रांसपोर्ट श्रेणी में विश्व का सर्वश्रेष्ठ स्टार्टअप पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो बेसिकली अभी बातचीत भी चल रही है इलेक्ट्रिक इंजन के लिए, जो कि रॉयल्स रॉय बनाती है, ब्रिटेन की कंपनी है रॉयल्स रॉय। तो उससे बातचीत चल रही है कि भारत में इलेक्ट्रिक इंजन बनाए जाएँगे। तो ये इंजन नेवल शिप के इंजन है, जैसे कि नेवल आपके एयरक्राफ्ट कैरियर होते हैं और फ्रिगेट्स और डिस्ट्रॉयर होते हैं, तो उसमें लगाने के लिए ऐसे इंजन भारत पूरी बिल्ड एंड ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी के साथ भारत रॉल्स रॉयस से समझौता करने के लिए आगे बढ़ रहा है।
अब अगला देख लेते टॉपिक, उत्तराखंड देश का पहला राज्य जिसे एक दिन में सर्वाधिक 18 जीआई टैग मिले हैं। ऐसे उड़ीसा को सात जीआई टैग मिले हैं। दिसंबर चार 2023 को हाल ही में उत्तराखंड देश का पहला राज्य बना जिसे एक दिन में सर्वाधिक 18 जीआई टैग प्राप्त हुए। अब तक प्रदेश के कुल 27 उत्पादों को जीआई टैग मिल चुका है। राज्य के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने इन उत्पादों के लिए जीआई प्रमाण पत्र का वितरण किया। उत्तराखंड के जीआई टैग प्राप्त प्रमुख उत्पाद देख लेते हैं। बेरीनाग चाय है। इस चाय की लंदन के चाय घरों और चाय ब्लेंडरों में अत्यधिक मांग है। तो लंदन के जो चाय घर है और चाय ब्लेंडर हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा मांग है इस चाय की, बेरीनाग चाय की। इस चाय को हिमालयन या हिमालय में जंगली रूप से उगने वाले एक पौधे की पत्तियों से बनाया जाता है, जिसे बाद में एक ठोस द्रव्यमान में संपीड़ित किया जाता है। बिच्छू या बिछुआ बूटी कपड़ा, यह हिमालयन नेटल फाइबर से बना बिच्छू या बिछुआ बूटी कपड़ा है। हिमालयन बिच्छू या बिछुआ पौधे के रेशे खोखले होते हैं। उसमें हवा को अंदर जमा करने की अद्वितीय क्षमता होती है, जिससे प्राकृतिक इंसुलेशन बनता है। यह कपड़ा सर्दियों और गर्मियों दोनों मौसम के लिए उपयुक्त होता है। मंडुआ, यह उत्तराखंड के गढ़वाल और कुमाऊं में उगाया जाने वाला बाजरा है, जो राज्य के कई हिस्सों में मुख्य आहार के रूप में उपयोग किया जाता है। झंगोरा, यह उत्तराखंड में हिमालय के वर्षा आधारित क्षेत्रों में उगाया जाने वाला घरेलू बाजरा है। झंगोरा एक क्या है? घरेलू बाजरा है। गहत, यह उत्तराखंड के शुष्क क्षेत्रों में उगने वाली सबसे महत्वपूर्ण दालों में से एक है गहत। तो गहत क्या है? दाल है। लाल चावल, यह उत्तराखंड के पुरोला क्षेत्र में जैविक रूप से उगाया जाता है। काला भट्ट, काला सोयाबीन, यह सोयाबीन की एक किस्म है जिसे ग्लाइसिन मैक्स कहा जाता है। इसका उत्पादन उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र के साथ साथ इसके सीमावर्ती राज्यों और हिमालय के क्षेत्रों में खाद्य उत्पादन के रूप में किया जाता है। माल्टा फल, यह एक संतरे जैसा दिखने वाला गहरे नारंगी और लाल रंग का स्वादिष्ट फल है, जिसकी खेती उत्तराखंड की पहाड़ियों में की जाती है। ब्रिटिश शासन के समय इसे माल्टीज ऑरेंज के रूप में जाना जाता था। चौलाई रामदाना, यह उपवास व्रत के समय उपयोग किया जाने वाला अनाज है, जिसमें आयरन और कैल्शियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है चौलाई रामदाना में। बुरांश का रस, इसे रोडोडेंड्रॉन आर्बोरियम के लाल फूलों से प्राप्त किया जाता है, जिसका उपयोग स्वास्थ्य, त्वचा संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाता है। यह उत्तराखंड के पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाते हैं बुरांश के रस। पहाड़ी तूर दाल, तूर मतलब अहर, अरहर की दाल।
यह दाल उत्तराखंड में जैविक रूप से उगाई जाती है। इस दाल में पोषक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट, आयरन, फास्फोरस, मैग्नीज और विटामिन सी, बी वन और बी नाइन भरपूर मात्रा में पाई जाती है। आयुर्वेद में इस दाल का उपयोग रक्त स्राव को रोकने और घावों को ठीक करने के लिए किया जाता था। लिखाई या लकड़ी की नक्काशी, यह नक्काशी उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में पाई जाती है, जो अब लुप्त हो रही है। नैनीताल मोमबत्ती, मोमबत्तियाँ, यह मोमबत्ती उत्तराखंड के नैनीताल में बनाई जाती है, जो वर्तमान में सरकारी सहयोग के अभाव और चाइनीज़ मोमबत्ती के बाज़ार में आने के बाद लुप्त होती जा रही है। रंग वाली पिछौड़ा, यह कुमाऊं जिले के पारंपरिक पोशाक ओढ़नी है। तो रंग वाली पछौड़ा क्या है? पिछौड़ा यह कुमाऊं जिले का पारंपरिक पोशाक है, ओढ़नी जो कि ओढ़ी जाती है, जिसे विवाहित महिला महिलाएं मांगलिक अवसरों पर पहनती हैं। तो जैसे दुपट्टा होता है या शॉल होता है तो महिलाएं सिर से ढक लेती हैं, कभी कंधे से ढक लेती हैं। तो ये एक तरह की पारंपरिक ओढ़नी है, पोशाक है, जो विवाहित महिलाएं मांगलिक अवसरों पर पहनती हैं। ये गहरे पीले रंग का होता है जिस पर लाल रंग के धब्बे होते हैं। इसके बीच में एक स्वास्तिक मार्क होता है तथा इसके चारों कोनों पर सूर्य, चंद्रमा, शंख, घंटी आदि की आकृति बनी होती है। लीची, इसका उत्पादन उत्तराखंड के रामनगर नैनीताल में किया जाता है, जो अपने विशिष्ट स्वाद के लिए प्रसिद्ध है। आड़ू, इसका उत्पादन उत्तराखंड के नैनीताल जिले की रामगढ़ घाटी में किया जाता है। यह गुलाबी धब्बों वाला रसीले फलों में से एक है। रम्माण या रामन मुखौटे, यह एक नृत्य शैली है जिसे उत्तराखंड के चमोली जिले में रम्माण उत्सव के समय प्रस्तुत किया जाता है। इसमें नृत्यक अपने मुख में मुखौटा पहनता है, फिर नृत्य कला का प्रदर्शन करता है। अल्मोड़ा लखौरी मिर्च, अल्मोड़ा की लाखौरी मिर्च, यह एक पीले रंग की मिर्च की किस्म है जिसका उत्पादन अल्मोड़ा के लाखौरी घाटी में किया जाता है। इसी कारण इसका नाम लाखौरी या लखौरी मिर्च पड़ा है। जीआई टैग किसी कृषि, प्राकृतिक अथवा विनिर्मित उत्पाद, हस्तशिल्प या औद्योगिक वस्तु को प्रदान किया जाता है जो किसी विशिष्ट क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती है या जिसे किसी निश्चित क्षेत्र में ही उगाया निर्मित किया जाता है। तो बेसिकली वस्तु के लिए या किसी व्यक्ति को नहीं दिया जाता, किसी व्यापारी को नहीं दिया जाता, पर्टिकुलर उस प्लेस को दिया जाता है जहाँ पर वो वस्तु बनाई जाती है या वो वस्तु उगाई जाती है। जीआई टैग को औद्योगिक संपत्ति के संरक्षण हेतु पेरिस कन्वेंशन के अंतर्गत बौद्धिक संपदा अधिकारों आईपीआरएस।
के घटक के रूप में शामिल किया जाता है। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के सी बर्क बकथॉर्न को मिला जीआई टैग। भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत काम करने वाली भौगोलिक संकेतक जीआई रजिस्ट्री ने आधिकारिक तौर पर लद्दाख के उद्योग और वाणिज्य विभाग को श्रेणी इकतीस में Ladakh sea buckthorn Ladakh sea buckthorn के लिए जीआई टैग प्रदान किया है और इसे पंजीकृत मालिक के रूप में स्वीकृति प्रदान की है। सी बकथॉर्न को wonder plant, Ladakh gold, golden bush या ठंडे रेगिस्तानों की सोने की खान के नाम से जाना जाता है। यह केंद्र शासित प्रदेश का चौथा जीआई टैग है। इससे पहले लद्दाख पश्मीना, खूबानी, रकत्से कार्पो प्रजाति और लद्दाखी लकड़ी की नक्काशी को भी जीआई टैग मिल चुका है। सीब करथान, सीब कथान सीब कथान का 90 प्रतिशत उत्पादन भारत के लद्दाख के कारगिल में होता है। सी बकथार्न लद्दाख का दूसरा फल है जिसे जीआई टैग के रूप में विशेष पहचान मिल रही है। सी बकथार्न के कई उत्पादों का पोषण और औषधीय महत्व है। सी बकथार्न हिप्पोफे एल हिप्पोफे एल लद्दाख का एक अद्भुत पौधा है और इसका नाम लेहबेरी है, जो छोटे नारंगी या पीले रंग के जामुन पैदा करता है, जो स्वाद में खट्टे होते हैं, लेकिन विटामिन, विशेष रूप से विटामिन सी से भरपूर होते हैं। यह प्राकृतिक रूप से लद्दाख क्षेत्र में 11,500 हेक्टेयर में विस्तृत है। यह झाड़ी माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस तक के अत्यधिक तापमान का सामना कर सकती है और इसे सूखा प्रतिरोधी भी माना जाता है। चलिए चर्चा को यहीं पे समाप्त करते हैं। धन्यवाद।